हमने यूज करके देखा। इसी तरीके से ये तो था इंटीजर यानी 16 बिट का इंस्ट्रक्शन था। अगर आप चाहते हैं कि डबल इंटीजर की कोई वैल्यू है यानी बड़ी वैल्यू है तो MD0, MD मैंने यहाँ पे <clears throat> 4 ले लिया और MD यहाँ पे मैंने 8 ले लिया। तो बड़ी वैल्यू अगर है एबव 32767 है तो उसके लिए हम क्या यूज करते हैं, shift right double integer use करते हैं। तो उसके लिए आप यहाँ पे एक और ऑप्शन है कि आप वैल्यू कैसे फीड करेंगे। तो PLC में मॉनिटर मॉडिफाई वेरिएबल में आप यहाँ पे चले जाइए और यहाँ से आप वैल्यू किस एड्रेस पे वैल्यू है MD0, MD मैंने यहाँ पे 4 ले लिया और MD मैंने यहाँ पर 8। तो जो वैल्यू है हमारी यहाँ पे फॉर्मेट आप बाइनरी कर दीजिए, ये मैं डेसिमल कर देता हूँ कि कितनी बिट शिफ्ट करना है और ये यहाँ पे बाइनरी आ जाएगा। इतना करने के बाद यहाँ पे वैल्यू आप मॉडिफाई कर लीजिए जिससे कि आपको दिक्कत ना आए समझने में। तो यहाँ पे वैल्यू आप लिख सकते हैं, रैंडमली मैंने कोई भी वैल्यू लिख दिया और एंटर कर दिया। ये देखिए इस तरीके से मैंने 6 डबल इंटीजर में वैल्यू फीड की और कितनी बिट शिफ्ट करना है, 1 बिट शिफ्ट करना है। तो लास्ट वाली बिट में यहाँ पे एक बार चेंज कर देता हूँ जिससे कि आपको क्लियर हो जाएगा। ये देखिए 1 बिट शिफ्ट करना है और रिजल्ट यहाँ पे अपने आप आ जाएगा। अब यहाँ स्टेटस वैल्यू में हमें मॉडिफाई करना है, तो यहाँ पे ये वाला ऑप्शन है अपडेट मॉनिटर कर दीजिए। तो यहाँ पे ये जो वैल्यू मैंने फीड की है यहाँ आ गई और जो लॉन्ग वैल्यू है वो यहाँ पे है। अब देखिए जैसे ही मैं इनपुट नंबर 0 प्रेस करूंगा, यहाँ से देखेंगे जैसे ही मैं इनपुट नंबर 0 प्रेस करूंगा, अब इसको मैं यहाँ से हटा देता हूँ, इसकी जरूरत नहीं है, ये मैं हटा देता हूँ। इनपुट नंबर जैसे ही 0 प्रेस किया तो यहाँ पे देखेंगे जो वैल्यू हमारी चेंज होके आई है, यहाँ पे रिजल्ट आ गया नीचे। तो रिजल्ट अगर आप ध्यान से देखते हैं, यहाँ पर मुझे फिर से वैल्यू चेक करना पड़ेगा MD4 में, एक मिनट, ये मैं 1 कर देता हूँ लॉन्ग इंटीजर, इसको मॉडिफाई कर देते हैं यहाँ से, update, activate modify value and update, yes अभी अपडेट हुआ है, राइट। अब यहाँ पे मैं एक बार फिर से प्रेस करता हूँ इनपुट 0, तो यहाँ पे देखेंगे जो यहाँ पे 1 जो वैल्यू है मेरी, यहाँ से मुझे शिफ्ट करना है एक वैल्यू, तो यहाँ देखिए रिजल्ट आपका यहाँ पे क्लियर हो जाएगा। तो ये शिफ्ट राइट है, यानी राइट में हमारी वैल्यू क्या हो रही है, शिफ्ट हो रही है। ये मेरे पास 0 1 00 लास्ट वैल्यू, अगर मैं एक बिट शिफ्ट करता हूँ, ये एक मिनट में यहाँ से फिर से ये 1 वैल्यू फीड करता हूँ। आपको अगर मॉडिफाई करना है एक और तरीका, यहाँ पर राइट क्लिक करके मॉनिटर एंड यहाँ से आप मॉडिफाई भी कर सकते हैं जिससे कि वैल्यू हमारी यहाँ पे मॉडिफाई हो जाए। अब यहाँ से जब मैं इनपुट प्रेस करूँगा तो देखिए अब बिल्कुल सही आ रहा है रिजल्ट, राइट, क्योंकि वैल्यू मॉडिफाई नहीं होती। यहाँ पे देखिए सारी वैल्यू जो है एक एक राइट शिफ्ट हो गई, 0 0 1 0 है लास्ट में, और एक एक अगर शिफ्ट होगी तो क्या होगा, 0 1 0 और ये यहाँ से 1 हो जाएगा। देखिए 0 1 0 1, एक एक वैल्यू Shift हो गई। देखिए यहाँ पे जो वैल्यू है यहाँ आ गई, ये देखिए यहाँ से राइट साइड से वैल्यू देखिए, ये वाला जो डिजिट है 1 1 1 1 0, ये देखिए इधर Shift हो जाएगा। तो यहाँ देखिए 1 2 3 4 0 1 यहाँ आ गए। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे ये 0 इधर खिसक गया तो 3 0 1 है, एक बिट रह गया। उसके बाद ये बिट अगले में चला गया 1 और फिर 0 then 1 0, इस तरीके से। यहाँ पे अगर मैं 2 कर दूंगा तो my friend देखिए क्या होगा, 2 2 बिट हमारी Shift हो जाएंगे। मॉडिफाई करके देख लेते हैं। अब इनपुट प्रेस करेंगे, यहाँ देखिए 2 2 Shift, यानी ये वाला 1 लास्ट में चला गया। ये देखिए सारी 2 2 बिट Shift हो गई, यानी यहाँ पे देखिए ये 1 है यहाँ जाएगा, यानी 0 0 1 1 1 1, फिर यहाँ से 2 2 बिट हमारी Shift हो गई। तो ये है बेसिकली डबल वर्ड का इंस्ट्रक्शन जो हमने यूज करके अभी देखा, shift right double integer. Then आता है हमारा Shift लेफ्ट वर्ड। तो वर्ड में क्या होगा हमारा, सीधे वर्ड एड्रेस ले लीजिए यानी 2, और ये यहाँ पे रिजल्ट हमारा 4 पे ले सकते हैं आप, यहाँ से रन करा लीजिए। इसको मैं यहाँ से ये हटा देता हूँ क्योंकि जो डिबगिंग का है आप ये हटा सकते हैं। इसको मॉडिफाई कर दीजिए, then monitor कर लीजिए। इसके लिए आप सीधे इसी सिमुलेटर में जा सकते हैं क्योंकि ऑप्शन यहाँ पे अवेलेबल है, बहुत अच्छे ऑप्शन अवेलेबल हैं। तो यहाँ पे जाएंगे तो MW0 ले लिया, इसको आप यहाँ से क्या करेंगे बाइनरी कर लीजिए, MW2 कर लीजिए, इसको मैं डेसिमल कर देता हूँ और रिजल्ट हमारा MW4 पे आ जाएगा। और यहाँ से आप बाइनरी, तो यहाँ पे आप बिट चेंज कर सकते हैं 1 1 1, उसके बाद यहाँ पे चले गए 1 1 ले लीजिए, then यहाँ पे 1 1 और यहाँ पे आप 1 कर लीजिए, तो आपको क्लियर हो जाएगा। ये मैं चाहता हूँ एक बिट हमारा लेफ्ट है, तो ये क्या लेफ्ट का है। जैसे मैंने 0 प्रेस किया तो यहाँ देखेंगे ये सारी बिट एक एक करके लेफ्ट चली गई, ये देखिए खिसक गई बिट। इसको मैं साइड कर देता हूँ नीचे और इसको ऊपर कर देता हूँ तो आपको क्लियर हो जाएगा। ये देखिए 0 1 0 1, तो इधर Shift अगर लेफ्ट की तरफ जाएंगे तो 0 इधर खिसकेगा, यानी यहाँ देखिए ये 0 0 हो गया। ये सारी बिट्स हमारी सारी क्या हो गई, एक एक बिट Shift हो गई लेफ्ट में। अगर मैं यहाँ पे 2 कर देता हूँ then 0 press करेंगे तो क्या होगा, 2 2 बिट हमारी Shift हो जाएंगे। जो 0 1 0 1 है ये 2 2 बिट हमारी आगे Shift हो गई। ठीक है, इस तरीके से हम ये इंस्ट्रक्शन क्या करते हैं, यूज करते हैं, यानी Shift.